नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका studyforcivilservices में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला TELEGRAM ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
तो यहाँ से हम लोग बात कर लेते हैं bpsc 66 का जो प्री exams 27 दिसंबर को हुआ है आज की डेट में, उसके maths सेक्शन की पूरी की पूरी आंसर की और साथ में सॉल्व करेंगे इन सभी क्वेश्चंस को। तो सबसे पहला क्वेश्चन होगा यहाँ पे 16 नंबर, इसको यहाँ पे सबसे पहले सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे 598 प्लस 479 का होल स्क्वायर, आप ए की वैल्यू रख दीजिए 598, बी हो जाएगा 479। तो ये कौन सा पैटर्न फॉलो कर रहा है, ए प्लस बी का square minus A minus B का होल स्क्वायर, जो कि होता है फोर ए बी। तो यहाँ से ये होगा four into five ninety eight into four seventy nine, four A B divide by five ninety eight into four seventy nine. इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, फाइनल आंसर आ चुका है 4। 16 का करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे 17, ये है परसेंटेज से। ऊपर आपने जो क्वेश्चन देखा था वो था अलजेब्रा से। तो मिसलेनियस टॉपिक से आता है, कहीं से कुछ भी एक एक चैप्टर से सवाल आ सकता है। तो इसमें ये प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं कि कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं। तो बेसिक अंडरस्टैंडिंग जिनकी स्ट्रांग है उन्हीं को एडवाइस दी जाती है कि maths वाले क्वेश्चन पूरे अटेम्प्ट कीजिए। सॉल्व कर लेते हैं 17 को। एक शहर की वर्तमान जनसंख्या इतनी है, इतने लोग एक पर्टिकुलर शहर में रहते हैं, हर साल 5% से जनसंख्या इनकी बढ़ जाती है, 2 साल बाद बढ़ के कितनी हो जाएगी। 5% से बढ़ना मतलब इक्कीस बटे बीस से गुणा करना। यूपी पीसीएस सी सेट के ऊपर जो हमने maths का पापा वीडियो बनाया है उसमें हमने पूरा एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है चैप्टर बाय चैप्टर। ये इक्कीस बटे बीस कहाँ से आया वहीं पता चलेगा। तो इधर seventeen sixty four double zero को मल्टीप्लाई करेंगे इक्कीस बटे बीस से दो बार, बिकॉज 2 साल के लिए देख रहे हैं, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, चार चौक सोलह, चार चौक सोलह, चार इक्कम चार, चार सौ इकतालीस इंटू चार सौ इकतालीस हो जाएगा nineteen double four eighty one. Seventeen का करेक्ट हो चुका है ए। नेक्स्ट आ जाते हैं 18 पे। 18 नंबर अगर हम बात करें तो नंबर सीरीज का सवाल है, आप इसे रीजनिंग का भी बोल सकते हैं। तो देखिए 10 maths के जो क्वेश्चन आए हैं उसमें से एक रीजनिंग का भी आ गया।
Four eighteen forty eight hundred इधर क्या आएगा? दो सौ चौरानवे चार सौ अड़तालीस। तो चार कैसे बना? टू का क्यूब माइनस टू स्क्वायर, आठ में चार गया चार। एटीन कैसे बना? थ्री का क्यूब माइनस थ्री का स्क्वायर, सत्ताईस माइनस नौ हो गया है अठारह। वैसे ही सौ कैसे बना है? इनफैक्ट पहले फोर्टी एट देखते हैं, फोर का क्यूब माइनस फोर का स्क्वायर, ये आ गया फोर्टी एट। अगली बार क्या होगा? फाइव का क्यूब माइनस फाइव स्क्वायर, एक सौ पच्चीस माइनस पच्चीस सौ। नेक्स्ट टाइम क्या होगा? सिक्स का क्यूब माइनस सिक्स का स्क्वायर, because एन की value two three four five six हम लोग रख रहे हैं एन क्यूब माइनस एन में। दो सौ सोलह माइनस छत्तीस आपको देगा, सोलह कम गया दो सौ बीस और गया वन एट्टी, एक सौ अस्सी यहाँ से करेक्ट हो गया, ऑप्शन सी। तो यहाँ से एटीन का हो चुका है सी। उन्नीस नंबर अगर हम बात करें तो ये आ जाता है परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन से। शायद पहली बार ऐसा हुआ है कि पीएनसी से भी सवाल आया है bpsc में। तो यहाँ पे इक्वेशन अपने सामने है two to the power n, in fact two into n C three divide by N C two, ये आपको चवालीस बटे तीन दे रखा है। तो क्वाड्रेटिक बना के सॉल्व करिएगा तो समय बहुत लगेगा। इससे अच्छा तो ये है कि वैल्यूज़ पुट करें ऑप्शन के हिसाब से। अगर आप ए ऑप्शन के हिसाब से जाते हो तो two into one two C three, C के ऊपर जो संख्या लिखी रहती है वो हमेशा नीचे वाली से बड़ी होनी चाहिए। यहाँ पे दो तीन से छोटा हो चुका है, ये ऑप्शन वैसे भी नहीं हो सकता। तो आगे हम लोग ऑप्शन बी के हिसाब से जाते हैं। टू इंटू सिक्स हो जाएगा twelve C three divide by six C two. अगर ये चवालीस बटे तीन सही है तो इसका मतलब हमने ऑप्शन सही सिलेक्ट किया है। ट्वेल्व सी थ्री सॉल्व करिए, twelve into eleven into ten, और ये हो जाएगा सी थ्री की वजह से one into two into three, और ये सिक्स सी टू हो जाएगा six into five divide by one into two because C two है। ये चवालीस बटे तीन मिलता है क्या? तो twelve into eleven into ten, one into two into three, into में अगर इसको ले जाएंगे पूरे को तो इससे डिवाइड किया है तो उल्टे से मल्टीप्लाई कीजिए ना, one into two six into five, छः पंजे तीस, चौको एक सौ बीस, वन इंटू टू से ये कटा, तीन अब जाएगा नहीं, ग्यारह चौक चवालीस बटे तीन, आर एच एस में वही दिया है, इसका मतलब एन की वैल्यू सही सिलेक्ट किए थे, इसका आंसर हो जाएगा बी। इसके बाद देखिए नेक्स्ट बीस, बीस वाले में एम संख्या गिवन है और एन संख्या गिवन है। अगर हम संख्या की बात कर लें तो दो टाइप की संख्या है एम एन। अब यहाँ पे अगर हम एवरेज बात करें औसत, तो अगर औसत की बात करें तो जो एम संख्या थी उसका औसत एन स्क्वायर था और जो एन संख्या थी उसका औसत औसत एम स्क्वायर था। वेटेड एवरेज से अगर इसको निकालेंगे तो सम कैसे निकलता है? सम ऐसे ही तो निकलता है, this into this M N square plus this into this N M square divide by number के सम से, यानी एम प्लस एन से। एम एन अगर मैं ऊपर कॉमन ले लूँ तो एन प्लस एम बच जाएगा, नीचे एम प्लस एन है, एम एन आगे पीछे लिखा है, कुछ फर्क नहीं पड़ता, फाइनल आंसर आ जाएगा M into N M N, यानी कि ऑप्शन सी। नेक्स्ट आ जाते हैं इक्कीस नंबर पे। तो इक्कीस नंबर है वेन डायग्राम से, आप इसे रीजनिंग maths किसी में भी काउंट कर सकते हैं, दोनों के लिए ज़रूरी है। स्कूल में एथलेटिक टीम थी, एक टीम थी बास्केटबॉल की, दूसरी टीम थी हॉकी की, तीसरी थी फुटबॉल की, तो तीन सर्कल बनेगा। ये बास्केटबॉल का, ये आपका फुटबॉल का, और ये ले लीजिए आप हॉकी का, दिस विल बी हॉकी. अब आप अगर बास्केटबॉल बात करें तो 21 लोग बास्केटबॉल में हैं। अब ये ऐसे भी हो सकते हैं जो इनमें से अंदर भी आ रहे हो, मतलब दूसरे खेल भी खेलते हो, सिर्फ बास्केटबॉल आपसे नहीं बोला ना, तो बास्केटबॉल के बाहर आप 21 लिखेंगे। ऐसे ही हॉकी के बाहर आप लिखेंगे 26 और 29 आप लिखेंगे फुटबॉल के बाहर। अब ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, कितने लोग तीनों ही खेल खेलते हैं, वो आठ हैं, और तीनों खेल खेलने वाले आप इधर लिखेंगे आठ, बिकॉज यही एक ऐसा रीज़न है जो कि इन सब में कॉमन है, और उसी रीज़न में तो आठ लिखिएगा बिकॉज तीनों खेल चाहिए। अब आगे देखिए चौदह ऐसे हैं जो हॉकी बास्केटबॉल दोनों खेलते हैं। तो हॉकी बास्केटबॉल, ये आपका हॉकी है और ये बास्केटबॉल है, और ये वो एरिया है जो दोनों में कॉमन है। इस पूरे एरिया की वैल्यू है चौदह, जिसमें से आठ इधर आ गया तो इधर बाकी का छः आ जाएगा। इतनी सी बात क्लियर है। अब बारह लोग ऐसे हैं जो फुटबॉल बास्केटबॉल वाले हैं, तो ये फुटबॉल ये बास्केटबॉल, इन दोनों के बीच का एरिया ये है, ये टोटल वैल्यू इसकी बारह है, आठ इधर ही आ गई तो इधर चार आएगी। अगर सिर्फ बास्केटबॉल अगर आप बात करें तो आठ चार बारह छः अठारह, टोटल ये इक्कीस है तो इधर तीन हो जाएगा, इक्कीस माइनस अठारह। ऐसे ही पंद्रह कौन है जो हॉकी फुटबॉल खेलते हैं, ये हॉकी या फुटबॉल पंद्रह है टोटल। हॉकी फुटबॉल का एरिया ये कॉमन है, ये इस पूरे की वैल्यू पंद्रह है, आठ इधर ही मिल गई तो ये लीजिए सात। आपसे पूछा है कितने सिर्फ फुटबॉल खेलते हैं, यानी ये पूरा रीजन आपको बताना है। ये फुटबॉल वाले टोटल उनतीस हैं, आठ चार बारह सात उन्नीस इधर ही आ गए तो इधर बच गए दस, तो फुटबॉल वाले कितने हो गए, फुटबॉल केवल वाले हो गए, वैल्यू लिखी हुई है दस ए।
इसके बाद नेक्स्ट आ जाइए बाईस नंबर पे, टाइम एंड वर्क का सवाल है। दो लोग हैं, मोहन और सोहन। मोहन लेता है पच्चीस दिन और सोहन लेता है बीस दिन, तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा? पच्चीस बीस का एलसीएम जो कि होता है सौ। मोहन का जहाँ तक सवाल है तो सौ यूनिट करेगा पच्चीस दिन में, तो एक एक यूनिट करेगा, मतलब एक दिन में करेगा सौ बटे पच्चीस, चार यूनिट। उसी तरीके से सोहन अगर बीस दिन में सौ यूनिट करता है तो एक दिन में सौ बटे बीस यानी कि पाँच यूनिट करेगा। दोनों लोग एक साथ पाँच दिनों के लिए काम करते हैं, तो अगर एक दिन के लिए किए तो चार और पाँच नौ यूनिट काम हुआ, पाँच दिन किए तो नौ पंजे पैंतालीस यूनिट काम हुआ। टोटल काम सौ था, पैंतालीस हो चुका है, बचा कितना है? सौ माइनस पैंतालीस यानी पचपन यूनिट। अब ये जो पचपन यूनिट काम बचा इसके लिए क्या है, पैंतालीस जैसे ही काम हुआ वैसे ही मोहन छोड़ के चला गया। अभी अपने पास मोहन है नहीं, सिर्फ सोहन बचा है जिसे पचपन यूनिट काम करना है। शेष काम को पूरा करने में सोहन कितना समय लेगा? पचपन उसको करना है, एक दिन में करता है पाँच, तो ग्यारह दिन ना लगेंगे, यानी कि बी। ऐसे ही आप तेईस नंबर और देखिए, bpsc में टोटल हर बार प्री में दस क्वेश्चन आते हैं maths रीजनिंग से मिला के। ये रीजनिंग का एक और सवाल आ गया, क्लॉक का सवाल है। तो जो ये क्लॉक है बारह बजे से चलना शुरू करती है। बारह बजे कुछ ऐसी सिचुएशन होती है, छोटी बड़ी सुई एक के ऊपर एक। यहाँ पर आपको घंटे की सुई को देखना है। जब टाइम पाँच बजकर दस मिनट होगा तो घंटे की सुई कितना एंगल कवर कर चुकी होगी ये बताना है आपको। तो घंटे की सुई कितना एंगल कवर कर चुकी होगी इस बात को आप ऐसे देखिए, ये बारह बजा है, एक बजेगा तो क्या होगा, यही तो होगा। ये घंटे की सुई, ये मिनट की सुई, ये कितना एंगल है, तीस है, ये आपको याद रखना है। बिकॉज ये तीन अगर बजा होता तो ये नाइन्टी होता, उससे पहले एक भी बजेगा, दो भी बजेगा, नाइन्टी को तीन पार्ट में काटिए तो तीस ना आएगा, वही तीस है। तो इसका मतलब एक घंटे में घंटे वाली सुई तीस डिग्री घूम जाती है। एक घंटे में होते हैं साठ मिनट, तो साठ मिनट में तीस डिग्री घूमी तो एक मिनट में तीस बटे साठ यानी आधा डिग्री ना घूमी। तो बारह से पाँच जब बजाइएगा तो पाँच घंटे लगेंगे, एक घंटे का तीस है तो पाँच घंटे का तीस पंजे डेढ़ सौ ये हुआ, दस मिनट अलग से हैं तो एक मिनट में आधे डिग्री तो दस मिनट में टेन इंटू हाफ पाँच डिग्री, तो पाँच यहाँ से डेढ़ सौ यहाँ से टोटल हुआ एक सौ पचपन डिग्री सी।
इसके बाद देखिए चौबीस नंबर, कौन सा एक ऐसा नंबर है जो किसी नेचुरल नंबर का स्क्वायर नहीं हो सकता है? तो सीधे सीधे इसका रिजल्ट आपको याद रखना होता है टू थ्री सेवन एट। लास्ट में अगर दो रहेगा, तीन रहेगा, सात रहेगा, आठ रहेगा तो कभी भी उसका स्क्वायर रूट पॉजिटिव नहीं आएगा, इसका मतलब वो किसी का स्क्वायर नहीं है। मतलब आएगा पॉजिटिव ही लेकिन इंटीजर नहीं आएगा स्क्वायर रूट। अगर तेईस अठहत्तर हुआ तो यहाँ पे दो आखिर में है, बस यही आपको पहचानना था, बाकी सब परफेक्ट स्क्वायर है। इसका हो जाएगा बी। आखिर क्वेश्चन देखते हैं पच्चीस क्वेश्चन। अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप से हैं तब आप ये बताइएगा कि वहाँ पे जो maths का मटेरियल दिया गया था उससे कितना फ़ायदा हुआ। और आपको ये बता दें कि अगर आप हमारे पेड ग्रुप से जुड़ते हैं तो ये दस सवाल आपके कहीं नहीं जाने वाले, maths का पूरा मटेरियल हम शुरू से दे देते हैं, हर संडे को क्विज भी वहाँ पे होती है। तो मुद्दे पे आते हैं पच्चीस नंबर क्वेश्चन पे। ये दोनों इक्वेशन आपको सॉल्व करनी है। तो अगर बड़े बड़े कोफिशिएंट रहे हों तो पहले दोनों को आप जोड़ लिया करो। ये आ जाएगा तीन सौ अड़तालीस एक्स प्लस तीन सौ अड़तालीस वाई, नौ आठ सत्रह सौ तेईस सत्रह चालीस सेवनटीन फोर्टी। तीन सौ अड़तालीस कॉमन लीजिएगा तो x plus y is equal to one seven four zero. ये पाँच बार में जाएगा बिकॉज तीन सौ पच्चीस पंद्रह सौ अड़तालीस पंजे दो सौ चालीस दोनों मिला के सत्रह सौ चालीस। X plus y is equal to five. अब एक काम आप ये करिए, दोनों को घटा दीजिए, दो सौ सत्रह माइनस एक सौ इकतीस छियासी एक्स, एक सौ इकतीस माइनस दो सौ सत्रह यानी छियासी वाई, नौ सौ तेरह माइनस आठ सौ सत्ताईस यानी छियासी, छियासी कॉमन लिया तो x minus y eighty six, x minus y is equal to one. इन दोनों को ऐड किया, वाई से वाई कटा, two x is equal to six, x is equal to three. X तीन है, एक्स वाई मिला के पाँच है तो वाई पक्का दो होगा। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर आएगा ना वो आएगा एक्स बराबर तीन और वाई बराबर आपका दो। तो इस तरीके से हमने क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं पूरे दस के दस।